नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत चले कर लेते हैं पंजाब से। पंजाब में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले जिस हिसाब से कांग्रेस में बड़ा फेरबदल किया गया है, क्या वाकई में ये फेरबदल, अ, कांग्रेस पार्टी के लिए बेहतर साबित होगा? अगर बात करें तो captain amarinder singh से अचानक इस्तीफा लिया गया और उनकी जगह चरणजीत सिंह चन्नी को जिम्मेदारी दी गई। क्या चरणजीत सिंह चन्नी जिम्मेदारी को बखूबी तरह से निभा पाएंगे? सवाल यहां पर यह भी बनेगा कि क्या कैप्टन अमरिंदर पूरी तरह से जो है वो बीजेपी में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि इस वक्त कांग्रेस से बहुत ज्यादा खफा है। तो इसी मुद्दे पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है मेरी सहयोगी कशिश। कशिश, अगर बात करें तो पंजाब जो विधानसभा चुनाव अगले साल होने वाले हैं, उस चुनाव से पहले क्या जो चरणजीत सिंह चन्नी हैं उन्हें जो जिम्मेदारी दी गई है और बहुत कम वक्त बचा है इस वक्त पंजाब विधानसभा चुनाव होने में, तो आपको क्या लग रहा है, क्या चन्नी जो है वो जगह हासिल कर पाएंगे जो कैप्टन की थी?
देखिए, मुझे इस तरह से बिल्कुल नहीं लगता है क्योंकि अ, भले ही उनको अ, अब एकदम से सीएम बना दिया गया हो, लेकिन उनको वो चीज़ समझने में टाइम लगेगा कि एग्जैक्टली काम क्या होता है सीएम का, या फिर किस तरीके से लोगों से मिला जाता है, या फिर पार्टी को किस तरीके से संभाला जाता है। तो मेरे को लगता है कि जब तक चुनाव आएंगे तो शायद वो ये इसी चीज़ को समझने में समय ना निकाल दे, जो काफ़ी ज़्यादा बुरा हो सकता है अ, पार्टी के लिए। तो क्योंकि जो अमरिंदर सिंह थे उनको ये सारी जानकारियाँ थी, वो काफ़ी वरिष्ठ थे, उनको पता था कि कैसे क्या काम करना है। लेकिन जो ये चरण से, चरणजीत सिंह चन्नी जी जो बने हैं सीएम, उनको इस तरह की कोई जानकारी नहीं है। तो पार्टी को कहीं ना कहीं पूरी तरीके से उनको सपोर्ट करना पड़ेगा, उनके साथ हमेशा मौजूद रहना पड़ेगा कि सीएम का एग्जैक्टली काम क्या होता है और आपको आने वाले चुनावों के लिए क्या काम करना पड़ेगा।
यानी कि अगर बात करें तो फिलहाल जिम्मेदारियां बहुत हैं और इन जिम्मेदारियों को क्या चन्नी बखूबी तरह से निभा पाएंगे? दरअसल अगर बात करें तो पंजाब विधानसभा चुनाव की जो राजनीति वो दलितों पर आकर अटक गई है। एक तरफ अगर बात करें तो अकाली ने पहले ही बसपा के साथ गठबंधन कर लिया है और सबसे बड़ी बात क्या है, अगर देखा जाए तो आम आदमी पर-, अ, पार्टी की तरफ से जो घोषणा पत्र जारी किया गया है वो घोषणा पत्र काफी हद तक पंजाब की जनता को लुभाता नजर आ रहा है। लेकिन ऐसे में कांग्रेस जो है वो बहुत बड़ी उलझन में, उलझन यह भी है कि क्या चन्नी के, अ, जो मुख्यमंत्री पद है उस पर रहते हुए वो जिम्मेदारी को निभाएंगे और क्या वाकई में पंजाब में एक बार फिर कांग्रेस की जीत होगी। हालांकि अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं जिस तरह की स्थितियां इस वक्त बनी हुई हैं ये बताता है कि इस वक्त कांग्रेस के सामने चुनौतियां हैं। अगर, अ, जो चुनाव है पंजाब में कांग्रेस हारती है तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा ठीकरा कांग्रेस पार्टी पर फोड़ा जाएगा। मेरी सहयोगी कशिश जैसे कि जुड़ी हुई है और लगातार आपको जानकारी दे रही है। कशिश, अगर बात करें चरणजीत सिंह चन्नी को जो जिम्मेदारी दी है उस जिम्मेदारी को दिलवाने में कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi का बहुत बड़ा हाथ है। rahul gandhi ही चाहते थे कि चन्नी को जिम्मेदारी मिले नए मुख्यमंत्री पद को वो संभाले। तो आपको क्या लग रहा है, अगर पंजाब में मान लेते हैं कि कांग्रेस की हार होती है तो ये हार कौन स्वीकार करेगा, चरणजीत सिंह चन्नी या राहुल गांधी?
देखिए, अगर हार होती है तो हार पूरी तरीके से स्वीकार राहुल गांधी को ही करनी चाहिए, क्योंकि उनके अ, उनका ही था कि अ, किसी दलित को ही सीएम बनाना है।
जी जी।
आप यही देख लीजिए कि किसी दलित को सीएम जो कांग्रेस पार्टी ने शायद मेरे ख्याल से कभी नहीं किया, तो इस बार उन्होंने किया कि एक दलित कम्युनिटी के इंसान को उन्होंने एक सीएम बना दिया। तो शायद ये पूरा पूरा जो मामला है वो वोट बैंक का है कि सारी वो जो वोट बैंक है सिक्सटी परसेंट, जो पहले थर्टी परसेंट के अराउंड थी, वो अब जो सिक्सटी परसेंट हो गई वो सारी हमारे पक्ष में है। लेकिन जैसे आप बता चुके हो कि अकाली दल पहले ही बसपा से गठबंधन कर चुका है, वही आम आदमी पार्टी भी लगातार ऐसे ऐसे बातें कर रही है जो उनके लिए काफ़ी बेहतर हो सकती है दलित, दलितों के लिए।
जी जी।
तो मुझे लगता है कि जो चुनाव होंगे यहाँ के वो काफ़ी ज़्यादा ऐसे होंगे कि कभी लगेगा आम आदमी जीत रही है तो कभी लगेगा कि कांग्रेस जीत रही है, तो कुछ ऐसे कंफ्यूजन वाली चीज़ें रह सकती है।
यानी कि अगर बात करें तो फिलहाल स्थिति जो है वो पूरी तरह सामान्य नहीं है। और सबसे बड़ी बात अगर हम यहाँ पर करते हैं तो एक तरफ जहाँ कांग्रेस है, दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी है, तो तीसरी तरफ अकाली और बसपा का गठबंधन है। चलिए अगर बात करते हैं कशिश से। कशिश, अगर देखा जाए तो पंजाब में किसान आंदोलन का मुद्दा बहुत बड़ा है। क्या लग रहा है आपको कि जो किसान आंदोलन हुआ है, जिस हिसाब से किसानों की अगर बात करते हैं, वो किस राजनीतिक पार्टी के साथ जाते हुए दिखाई देंगे?
जी।
अगर देखा जाए तो कांग्रेस ने ये पहले कह दिया कि हम किसानों के साथ पहले भी थे, आज भी थे, आज भी हैं और आगे भी रहेंगे।
जी।
लेकिन आम आदमी पार्टी ने जो घोषणा पत्र जारी किया है उसमें किसानों को रखकर बात की गई है, और अकाली दल की बात करते हैं तो वो भी किसानों को रखकर काम कर रहे हैं। तो क्या लग रहा है किसान आंदोलन का समर्थन किस राजनीतिक पार्टी को मिलेगा?
देखिए, मुझे पूरे तरीके से लगता है कि जो किसान आंदोलन का है उसके उसके लिए जो बीजेपी है उसको तो भूल ही जाइए कि बीजेपी को उनकी वोट मिल सकती है।
जी।
लेकिन अगर इन तीनों पार्टियों की बात की जाए तो जहाँ तक मुझे लगता है कि इसका फ़ायदा ज़्यादा नहीं तो लेकिन आम आदमी पार्टी को इसका फ़ायदा होगा, क्योंकि उन्होंने जो घोषणा पत्र निकाले उसमें उन्होंने ये चीज़ मेंशन की जितने भी बिल हैं हम उनको कैंसिल करवा देंगे। लेकिन अगर उनके हाथ, उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की कि हमारे हाथ में ऐसा होता है या नहीं होता, उन्होंने पूरी तरीके से कह दी कि हम कैंसिल करवा देंगे। जो जो किसान है वो यही चीज़ चाहते हैं जिसकी वजह से वो बैठे हुए आंदोलन करने के लिए। तो मुझे लगता है कि शायद इतना फायदा कांग्रेस या अकाली दल बसपा के गठबंधन को नहीं होगा जितना शायद आम आदमी पार्टी को हो सकता है।
तो चलिए अगर देखते हैं कि फिलहाल आम आदमी पार्टी की तरफ से जो घोषणा पत्र जारी किया गया है, यह घोषणा पत्र काफी हद तक किसानों के समर्थन में दिखता नजर आ रहा है और कहीं ना कहीं अगर बात करें तो फिलहाल आम आदमी पार्टी को फायदा होगा। कशिश, अगर बात कर लेते हैं फिलहाल जिस हिसाब से आम आदमी पार्टी की तरफ से जो घोषणा पत्र जारी किया गया, क्या लग रहा है आपको जो घोषणा पत्र जारी किया गया है जिसमें आ, फ्री बिजली की बात कही गई है, फ्री पानी की बात कही है, किसानों का जो बकाया बिल बचा हुआ था उसको फ्री करने की बात की, क्या जानबूझकर इस तरह का घोषणा पत्र जारी किया गया ताकि वहां पर आम आदमी पार्टी एक बड़ा चेहरा निभा सके?
जी। जी, पूरी तरीके से, क्योंकि जैसे मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि जब राजनीतिक पार्टी होती है वो बहुत दिमाग से अपना गेम चलती है, तो उनका यही होता है कि जो वोट बैंक है जो पूरा, जो शायद किसी और पार्टी के खिलाफ है, वो वोट बैंक हमारे पक्ष में आ जाना चाहिए।
जी जी।
तो वही चीज़ है अभी भी कि किसान जो है वहाँ पर पंजाब में वो सबसे ज़्यादा बिल को लेकर परेशान है। अगर उनके बिल हट जाते हैं, सारी चीज़ें माफ़ हो जाती है, तो इसका फ़ायदा आम आदमी पार्टी को होगा। और जैसे आपने दिल्ली में भी देखा था कि जो गरीब तबका है, दलित तबका है, उनके पास खाने पीने के लिए पैसे नहीं होते, रोजगार नहीं होता, तो उनको जो फ्री में चीज़ें मिल रही थी उसके लिए वोट सारे आम आदमी पार्टी को गए थे। तो जाहिर सी बात है कि पंजाब में भी सारी वोट्स हो सकते हैं कि आम आदमी पार्टी को जाए, क्योंकि लोगों के पास रोजगार नहीं है।
जी। यानी कि अगर बात करें तो फिलहाल जो आम आदमी पार्टी है उसको काफी हद तक बढ़त मिलती नजर आ रही है। हालांकि वो बात अलग है कि ये तय करना है पंजाब की जनता को, क्योंकि जनता जनार्दन होती है, जनता का फैसला सबको मानना पड़ता है, जनता के एक एक वोट की कीमत होती है। लेकिन अगर बात करें किसानों की तो किसान जो है वो कहीं ना कहीं काफी हद तक कांग्रेस की तरफ भी दिखते नजर आएंगे, लेकिन इस बार टक्कर का मुकाबला। कशिश, अगर बात कर लेते हैं कि पंजाब में एक तरफ देखिए कांग्रेस है और दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी, दोनों के बीच काफी टक्कर है, तो आपको क्या लग रहा है कि आम आदमी पार्टी की तरफ से जो घोषणा पत्र जारी किया गया, क्या ये कांग्रेस पर काफी हद तक हावी हो जाएगा?
जी।
और क्या चन्नी की अगर हम बात कर लेते हैं तो चन्नी इन परिस्थितियों को संभालने में पूरी तरह नाकामयाब हो पाएंगे?
देखिए, नाकामयाब हो पाएंगे ये चीज़ मैं एकदम से ऐसे नहीं कह सकती। शायद हो भी सकता है कि जब तक चुनाव आ रहे तब तक सारी परिस्थितियों को संभाल लिया जाए, क्योंकि rahul gandhi ने इतना बड़ा फैसला ऐसे तो नहीं लिया होगा, काफ़ी सोच समझ के लिया होगा ये फैसला भी।
जी।
लेकिन उसके लिए सरकार को पूरी तरीके से जो सीएम है वहाँ के, उनकी मदद करनी पड़ेगी, हमेशा वहीं पे मौजूद रहना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं जो आम आदमी पार्टी के आने की जो चांसेस लग रहे हैं पंजाब में, उस चीज़ को रोका जा सकता है और पंजाब को जो हासिल करने की बात है वो कांग्रेस पार्टी आराम से कर सकती है।
यानी कि अगर बात करें तो फिलहाल बहुत सोच समझकर जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं और कहीं ना कहीं अगर मैं बात कर लेता हूं कि पंजाब में इस वक्त कांग्रेस के सामने चुनौती बहुत है। एक और सवाल मैं अपनी सहयोगी कशिश से लेना चाहूंगा। कशिश, अगर बात करें तो कांग्रेस पार्टी आलाकमान sonia gandhi की इजाजत के बिना कहा जाएगा, क्योंकि rahul gandhi ने बहुत बड़ा फैसला लिया है। अभी तक अगर देखा जाए तो rahul gandhi ने यह तय कर लिया कि किसको जो है जिम्मेदारी सौंपी जाएगी, चन्नी को उन्होंने बनाया।
जी।
तो क्या लग रहा है आपको, क्या वाकई में अब आने वाला जो समय है और कांग्रेस पार्टी में जो बहुत बड़े फैसले होंगे वो राहुल और प्रियंका लेंगे? अब sonia gandhi क्या कांग्रेस से पीछे हटती नजर आ रही हैं?
देखिए, इसमें ये चीज़ हो सकती है कि, कि, कि युवा चेहरा, जैसे कि हम हमेशा बोलते हैं कि युवा चेहरा होगा सामने तो उसकी बात मानी जाएगी। तो हो सकता है कि पार्टी को अब जो कमान मिलेगी, सही जो दिशा मिलेगी, वो rahul gandhi और priyanka gandhi की वजह से ही मिले, तो लोग उनकी बातें मानेंगे वो, क्योंकि वो लोग ज़मीनी स्तर पर उतर के काम करते हुए नजर आ रहे हैं।
जी जी।
इतना sonia gandhi नहीं आ रही, वो शायद ऊपर बैठे बैठे ऑर्डर्स दे रही है, तो ये चीज़ हो सकती है।
तो चलिए, मेरी सहयोगी कशिश जैसा कि लगातार जानकारी पहुंचा रही तो उन्होंने बताया कि क्या कुछ स्थितियां पंजाब में हो सकती हैं, किस तरह के सियासी समीकरण बन रहे हैं। और तो और अगर बात करें तो पंजाब में फिलहाल कांग्रेस के लिए राह तो इतनी आसान नहीं है। चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे इजाजत, आपको इजाजत दीजिए, नमस्कार।